Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, Rajasthan State का प्रोविजनल Merit list जारी हो चुका है। इसके अलावा fees स्ट्रक्चर और seat मैट्रिक्स भी जारी हो चुका है। प्रोविजनल Merit list का जब हम एनालिसिस करते हैं तो ये जो प्रीवियस ईयर में 2020 में प्रोविजनल Merit list थी, स्टूडेंट के स्टेट रैंक थी, उससे काफी हाई रैंक गई है, यानी कि इनमें 5 मार्क्स का डिफरेंस है। इस बार पिछली बार से 5 मार्क्स ज्यादा जा रही है, यानी कि जब प्रोविजनल Merit list में स्टूडेंट की स्टेट मेरिट, अ, 5 मार्क्स के नियर बाई ज्यादा जा रही है तो ये cutoff भी first round की 5 मार्क्स से ज्यादा जाने की, पिछली बार से ज्यादा जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। क्योंकि Rajasthan State में सिर्फ एक ही अलवर का ईएसआईसी का कॉलेज इंक्रीज हुआ है government की कंडीशन में, तो जो first round की पिछली बार cutoff गई थी उससे 5 मार्क्स cutoff हाई जाने की संभावना है। तो Rajasthan State के जो कैंडिडेट हैं, मैं पहले भी प्रीवियस ईयर, प्रीवियस वीडियो में बार-बार बता चुका हूं कि जो Rajasthan State के कैंडिडेट हैं उनको all india quota में बेहतर seat मिल सकती है, चाहे वो किसी भी मार्क्स रेंज के हो, टॉप के हो, मीडियम के हो, लोवेस्ट के हो, all india quota से उनको अच्छी seat मिल सकती है। इस वीडियो में हम इसके बारे में पूरी स्टेट रैंक के बारे में एनालिसिस करेंगे कि पिछली बार क्या स्टेट रैंक थी, अब की बार क्या स्टेट रैंक है, उस स्टेट रैंक पर कितने मार्क्स हैं, ये मैं आपको पूरा एनालिसिस करके बताऊंगा। उसके बाद में मैंने ये cutoff प्रेडिक्ट की है first round के लिए, ये cutoff जा सकती है, इसमें एक मार्क्स का डिफरेंस हो सकता है, लेकिन ज्यादा मार्क्स का डिफरेंस इसमें बिल्कुल भी रहने की संभावना नहीं है। तो सबसे पहले हम एक बार स्टेट मेरिट का एनालिसिस कर लेते हैं। तो स्टेट मेरिट में हम देखते हैं कि इस बार जो, अ, जिसकी स्टेट मेरिट रैंक 1 है, स्टेट रैंक 1 है, वो, अ, उसकी ऑल इंडिया रैंक 51 है, जबकि 2020 में ये 82 थी। जिस स्टूडेंट की स्टेट रैंक इस साल 1 है उसकी ऑल इंडिया रैंक 2020 में 82 थी, लेकिन इस बार 51 है, उसके 706 मार्क्स हैं। आगे शुरू करते हैं। 1000 जिसकी ऑल इंडिया रैंक है 2020 में उसकी स्टेट रैंक 67 थी और इस बार 21 में 89 स्टेट रैंक है, 670 मार्क्स इस बार हैं उसके। 2000 जो ऑल इंडिया रैंक है उसकी 2020 में स्टेट रैंक 178 थी, लेकिन 21 में 240 स्टेट रैंक है, मार्क्स 665 हैं। 3000 के ट्वेंटी में three two zero, twenty one में four one seven, marks six five seven. इसी प्रकार से हम आगे देखें तो इसमें चार हजार रैंक को फोर फिफ्टी एट पिछली बार थी, इस बार सिक्स जीरो थ्री है, सिक्स फिफ्टी मार्क्स हैं। पाँच हजार के छह सौ ग्यारह पिछली बार रैंक थी, इस बार आठ सौ सात रैंक है, छह सौ चौवालीस मार्क्स हैं। छह हजार रैंक के पिछली बार सेवन सेवन फोर स्टेट रैंक थी, इस बार nine eighty nine state rank है, सिक्स फोर्टी मार्क्स हैं उसके। सेवन थाउजेंड के पिछली बार नाइन हंड्रेड फोर्टीन रैंक थी, इस बार one thousand one hundred eighty eight rank है, सिक्स थर्टी फाइव मार्क्स हैं। एट थाउजेंड जिसकी रैंकिंग है उसके पिछले साल one zero seven nine state rank थी, इस साल one thousand three hundred seventy five state rank है, सिक्स थर्टी वन मार्क्स हैं इस बार। इसके बाद में नाइन थाउजेंड के देखते हैं तो one thousand two hundred fifty three पिछली साल थी उसकी स्टेट रैंक, इस साल one thousand five hundred eighty eight है, सिक्स ट्वेंटी सेवन मार्क्स हैं। अभी टेन थाउजेंड का देखते हैं हम तो पिछली बार जो स्टेट रैंक थी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फिफ्टीन थी, इस बार वन थाउजेंड एट हंड्रेड सेवन है, सिक्स ट्वेंटी फोर मार्क्स हैं उसके। इसके बाद में बात करें हम eleven thousand candidate rank all India rank वाले की, जिसकी स्टेट रैंक पिछली साल 1575 थी, इस बार 1950 रैंक है, 621 मार्क्स हैं। 12,000 का देखते हैं तो पिछली साल जो रैंकिंग थी स्टेट रैंक 1733 थी, इस बार 2122 है, 617 मार्क्स हैं। थर्टीन थाउजेंड के पिछली बार जो रैंकिंग थी 1885 थी, इस बार 2319 रैंक है, सिक्स फिफ्टीन मार्क्स हैं। Fourteen thousand rank all India rank वाले कैंडिडेट की बात करें तो पिछली बार स्टेट रैंक 2025 थी, इस बार स्टेट रैंक 2503 है, सिक्स ट्वेल्व मार्क्स। ये बहुत ही बड़ा डिफरेंस है, यानी कि 14,000 तक आते आते 500 स्टेट रैंक का डिफरेंस हो चुका है, जो एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस है। अब बात करते हैं आगे 15,000 वाले कैंडिडेट को, तो पिछली बार जो स्टेट रैंक थी 2174 थी, इस बार जो रैंक है वो 2666, 610 मार्क्स हैं। 14,000 कैंडिडेट को जिसकी रैंक ऑल इंडिया रैंक है, पिछली बार जो स्टेट रैंक थी 2389 थी, अब की बार 2845 है, 607 मार्क्स हैं। इसके बाद 17,000 की बात करें तो पिछली बार स्टेट रैंक 2485 थी, इस बार 3017 है, 604 मार्क्स है। 18,000 की बात करें तो पिछली बार जो स्टेट रैंक थी 2629 थी, अब की बार 3191 है, मार्क्स है 602। 19,000 को पिछली बार स्टेट रैंक थी 2790, इस बार है 3354, मार्क्स है 599। 20,000 की बात करें तो पिछली बार जो स्टेट रैंक थी 2934 थी और इस बार 3486, यानी कि यहां भी अप्रोक्सीमेटली 500 रैंक का फर्क पड़ रहा है, 597 मार्क्स थे। तो ये तो थी एक कंपैरिजन डिफरेंस जो 20 और 21 में हुआ है स्टेट रैंक में कितनी बढ़ोतरी हुई है, ये 5 मार्क्स तकरीबन की बढ़ोतरी हुई है 610 के लेवल पे हम देखें तो। अब मैं आपको कैटेगरी वाइज cutoff बता देता हूं। यहां पर first round के लिए expected category wise cutoff यही जाने की संभावना है। इसमें एक मार्क्स अप या डाउन हो सकता है, एससी एसटी की कंडीशन में 2 मार्क्स भी हो सकते हैं, लेकिन जनरल ओबीसी की कंडीशन यही रहने वाली है। ईडब्ल्यूएस में हो सकता है 1 या 2 मार्क्स का डिफरेंस हो। तो सबसे पहले हम देखते हैं जनरल कैटेगरी की first round की राजस्थान की जो cutoff जाएगी वो 633, 633 जाने की संभावना है, जो पिछली बार 629 गई थी, 28 ही रही थी, लेकिन 28 के सभी कैंडिडेट को सीट्स नहीं मिली थी। इसके बाद पेमेंट seat जनरल की बात करें तो 602 मार्क्स रह सकती है, पिछली बार ये 599 थी। ईडब्ल्यूएस की बात करें 628 रह सकती है और पेमेंट 600 रह सकती है, ओबीसी 632 रह सकती है, पेमेंट 601 रह सकता है, एससी 543 रह सकती है और पेमेंट 470 रह सकती है और एसटी सिक्स, ओ, सॉरी, 535 रह सकती है और पेमेंट की 455 रह सकती है। तो ये राजस्थान की first round की एक्सपेक्टेड cutoff है प्रोविजनल Merit list आने के बाद।
और Rajasthan State की जो first round की cutoff है, ये ऑल इंडिया में एकमात्र ऐसा स्टेट रहेगा इस साल के लिए जिसकी सबसे हाई मेरिट रहेगी, यानी कि केरला को भी राजस्थान ने पीछे छोड़ दिया है। तो ये इस प्रकार से एक एनालिसिस है, जिन कैंडिडेट को ऑल इंडिया से बेहतर seat, ये तो कंफर्म है कि ऑल इंडिया से टॉप वाले कैंडिडेट को भी बेहतर seat मिलेगी, मीडियम वाले कैंडिडेट को भी बेहतर seat मिलेगी ऑल इंडिया से, और जो डाउन कैंडिडेट हैं उनको तो बेहतर seat मिलेगी ही ऑल इंडिया से। तो मैं फिर आपको बोल रहा हूं, पिछली बार भी मैंने काफी ये सजेस्ट किया था स्टूडेंट्स को कि आप राजस्थान की बजाय ऑल इंडिया प्रिफेयर करेंगे, राजस्थान high cutoff का स्टेट बन चुका है, इसकी बजाय अगर आप ऑल इंडिया में seat लेंगे तो आपको seat मिलेगी। उसके बावजूद भी second राउंड में स्टूडेंट ने ऑल इंडिया की seat छोड़ के राजस्थान को प्रिफेयर किया उन्होंने, लेकिन राजस्थान में फिर उनको पेमेंट seat लेनी पड़ी, जबकि उनको ऑल इंडिया में फ्री seat मिल रही थी। तो ये एक इस प्रकार का आपने डिसीजन लेना है कि आपको ऑल इंडिया में अच्छी seat लेनी है, अच्छी counseling करनी है। राजस्थान में आपको बेहतर seat की संभावना कम है, ऑल इंडिया में आपको बेहतर seat मिल सकती है, इसलिए आपने all india quota प्रिफेयर करना ही करना है। उसमें आप second राउंड में, first round फ्री एग्जिस्ट है, first round की चॉइस फिल हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है। second राउंड में आप अच्छी कॉलेज भर के, अच्छी कॉलेज फिल करके कॉलेज ले सकते हैं। आपके पास ऑप्शन है। अभी अभी counseling स्टार्ट ही हुई है, अभी किसी का रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन ये प्रेडिक्शन, प्रोविजनल Merit list आते ही ये प्रेडिक्शन आ जाता है कि हमको कहां seat लेनी होती है। इससे पहले के जो प्रेडिक्शन होते हैं वो एक्सपेक्टेड से कम ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन Merit list आने के बाद के जो प्रेडिक्शन होते हैं वो बिल्कुल ही एक्यूरेट जाते हैं। तो आपके पास अभी टाइम है, आप डिसीजन ले सकते हैं। all india quota में अच्छी अपने seat की प्लानिंग कर लें, आपको कहां seat लेनी है। ऑल इंडिया के first round का रिजल्ट आने के बाद देख लें कौन सी कॉलेज कितनी मार्क्स पर ये cutoff रही है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने एक लिस्ट बना लें। लिस्ट बना के second राउंड में, ऑल इंडिया के second राउंड में अच्छी seat लेने की कोशिश करें। तो ये राजस्थान का एक एनालिसिस था cutoff का। बात करें राजस्थान के second राउंड की cutoff, तो राजस्थान के second राउंड की cutoff डाउन जाएगी, लेकिन इतनी डाउन नहीं जाएगी। ज्यादा डाउन राजस्थान के स्टेट की cutoff नहीं जाएगी। कारण इसका यही है कि जो राजस्थान की कॉलेजें हैं वो भी अभी नई वाली कॉलेजें धीरे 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 पुरानी होती जा रही हैं, उनमें भी अच्छी फैसिलिटी होती जा रही है, तो cutoff डाउन जाने का मतलब ही नहीं है।
तो ये मैंने जो जानकारी थी Rajasthan State के बारे में वो पूरी दे दी है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।